श्री भक्तमाल में भगवान जी की माया को जीत लेने वाले भक्त श्री गुह निषाद जी। ये भगवान श्री राम जी के अत्यंत प्रिय सखा थे। जाति के निषाद एवं श्रृंगवेरपुर के राजा थे। शिव पुराण में इनके पूर्व जन्म का प्रसंग प्राप्त होता है। कथा इस प्रकार से एक जंगल में गुरुद्रोह नाम का एक भील रहता था। जियों की हिंसा करना उसका सहज कर्म बन गया था। उसी से वह परिवार का पालन पोषण करता था। महाशिवरात्रि का दिन था। वह प्रातःकाल ही शिकार की टोह में घर से निकल पड़ा, परंतु देवयोग से उस दिन उसे कुछ भी नहीं मिला। संध्या चली, घर के लोग भूखे बाट देखते होंगे, अतः अश्वमेव कुछ लेकर ही लौटना चाहिए। ये विचार करके वह भील एक जलाशय के समीप के बेल के वृक्ष पर चढ़ गया। उसके नीचे एक शिवलिंग था। रात्रि के प्रथम पहर में एक हरनी जल पीने के लिए जलाशय पर आई। भील हर्षित होकर के अपना धनुष बाँध संभालने लगा। इसी में उसके शेर के हिलने से कंधे पर लटकती हुई जल भरी तुम्बी से कुछ जल छलक करके श्री शिवलिंग पर जा पड़ा तथा धनुष बाण के संचालन से बिल्वपत्र भी टूट करके शिवलिंग पर जा पड़ा। इस अचानक संपादित हुए सुकृत से उस भील का बहुत सा पाप नष्ट हो गया। इतने में हरने की दृष्टि व्याध पर गई। मैं उसके अभिप्राय को समझ करके बोली, व्याध, मैं अपने बच्चों को, अपनी बहन को अथवा स्वामी को सौंप करके अभी आती हूँ। फिर तुम मुझे मार करके अपनी उदर पूर्ति कर लेना। मैं शपथ पूर्वक कहती हूँ, मेरे वचनों का विश्वास करो। अकस्मात संपन्न शिव अर्चन के पुण्य प्रभाव से व्याध ने दया करके उस हरनी को छोड़ दिया। थोड़ी देर बाद उस हरनी की बहन दूसरी हरनी वहीं जल पीने के लिए आई। उसके वध का उद्योग करते समय पुनः पूर्ववत जल और बिलो दल शिवलिंग जी पर जा गिरा। इस हरनी ने भी व्याध से पहली हरनी के समान ही वार्ता की। व्याध ने इसे भी छोड़ दिया। इतने में एक रिष्ट पुष्ट हरिण जलाशय की ओर आता दिखाई पड़ा। पुनः उसके भी वध उद्योग में सहज शिव अर्चन संपन्न हो गया। वध का अभिप्राय समझ करके हरिण ने भी ये निवेदन किया कि मैं अभी अभी अपने बच्चों को उनकी माता के हाथों सौंप करके आता हूँ। व्याध यद्यपि स्वयं बहुत भूखा था, परिवार के लोग अत्यंत क्षुधा आर्त होकर के उसके आने की बाट दे रहे थे, परंतु शिवजी की कृपा से उनके समस्त पाप नष्ट हो गए थे। हृदय शुद्ध हो गया था। शिवरात्रि के दिन उसने जो अनायास व्रत एवं शिव अर्चन कर लिया था, उसके फलस्वरूप उसे आशुतोष और ओढ़दानी शिव की कृपा प्राप्त हो गई। व्याध ने दया परवश होकर के मृग को भी छोड़ दिया। निवास स्थल पर पहुँचने पर जब मृग और दोनों मृगियाँ मिली तो परस्पर विचार विमर्श करके उन्होंने यही निर्णय किया कि हम सब लोग मिलकर के व्याध के पास चलें, क्योंकि सबने सत्य की सुगंध खाई है। माता पिता को जाते देख करके बच्चे भी साथ लग गए। इस मृग समूह को देख करके व्याध को बड़ा ही हर्ष हुआ और धनुष पर बाण संधान करने का उपक्रम करने लगा। पुनः जल और बिल दल शिवलिंग पर गिरे। उस व्याध के पाप तो पहले के ही पूजन के प्रभाव से नष्ट हो गए थे। इस बार तो उसे दया के साथ विवेक भी प्राप्त हो गया। व्याध को सहसा बड़ी ही आत्मग्लानि हुई कि ये पशु होकर भी कितने परमार्थनिष्ठ हैं। और मैं मनुष्य होकर भी परमार्थ की कौन कहे, स्वार्थ से भी विमुख रहा। उचित रीति से मैं उदर पूर्ति करने में भी असमर्थ रहा। धन्य ये मृग और मेरे जीवन को बार बार धिक्कार है। इस प्रकार ज्ञान संपन्न होने पर व्याध ने अपने बाणों को रोक लिया और कहा, श्रेष्ठ मृगो, तुम धन्य हो, तुम्हारा कल्याण हो, तुम जाओ। व्याध की ऐसा कहने पर भगवान शिव ने तत्काल प्रकट होकर अपने दिव्य स्वरूप का दर्शन कराया और प्रसन्न होकर के सुदुर्लभा भक्ति का वरदान देकर बोले, व्याध, एक दिन निश्चय ही भगवान श्री राम तुम्हारे घर आएँगे और तुम्हारे साथ मित्रता करेंगे। वे मृग भी शिव जी का दर्शन कर दिव्य रूप धारण करके दिव्य शिवलोक को चले गए और वह भील भी कालांतर में श्रृंगवेरपुर का राजा निषाद राज गुह हुआ, जिसकी श्री राम जी में अविचल प्रीति तभी तो कहा गया है। शिव सेवा कर फल सत सोई, अविरल भक्ति राम पद हुई। निषाद राज गुह और श्री राम के प्रथम मिलन की बड़ी मधुर कथा संत महानुभाव इस प्रकार वर्णन करते हैं। निषाद राज के पिता से और चक्रवर्ती महाराज अधिराज श्री दशरथ जी से बड़ी मित्रता थी। वे समय समय पर श्री अयोध्या आया करते थे। जिस समय श्री दशरथ जी के यहाँ प्रभु जी का प्रादुर्भाव हुआ, उस समय वे अत्यंत वृद्ध हो चुके थे। लाल को बधाई लेकर तो वे स्वयं आए थे और चारों कुमारों का दर्शन करके परम सुख पाए थे। परंतु एक तो स्वयं जराग्रस्त थे, दूसरे बालक गोह नित्य अयोध्या के लिए मचलता रहता था और जब से उसने श्री राम की शोभा का वर्णन सुना था, तब से तो वह श्री अयोध्या जाकर के भ्रताओं सहित श्री राम का दर्शन करने के लिए विशेष उत्कंठित रहने लगा था।
आज कल करते करते पाँच वर्ष बीत गए। गोह अब कुछ बड़ा भी हो गया था और उधर राजकुमार भी अवध की गलियों में विविध विनोद करते हुए विहरने लगे। तब एक दिन वृद्ध पिता ने गोह को श्री अयोध्या जाने की आज्ञा दी। गोह के हर्ष का पारावार नहीं रहा। भेंट के लिए वन्य कंद मूल फल तथा चारों राजकुमारों के लिए चार जोड़ी रूरू नामक मृग के चरम से बनी हुई सुंदर पनहियाँ बगल में दबाए हुए गोह श्री अयोध्या को चल पड़े। हृदय में अनेक अनेक मधुर भावनाओं को संजोए हुए पिताजी के द्वारा सुने हुए राजकुमारों के सौंदर्य माधुर्य का अनुचिंतन करते हुए गोह श्री अवध में आ पहुँचे। मन में विचार आया, प्रथम श्री सरयू स्नान कर लूँ, फिर दरबार में चलूँ। अतः श्री सरयू तट पर उपहार की पोटली रख करके स्नान करने लगा। तब क्या देखते हैं कि चार बालक उपहार पोटली खोल रहे हैं। बालक बड़े सुधर सुधर थे, देखते ही मन मोह गया। अतः ऊपर से तो उन्हें मना करते हैं, परंतु भीतर से ये हो रहा है कि खोल लो, ले लो, पहन लो, मैं तो आपके लिए ही लाया हूँ। हुआ भी ऐसा ही। गोह मना करते ही रहे। बालकों ने पोटली खोल ली, पनहियाँ पहन ली और केले के फल लेकर के खाते हुए सरयू तट पर विहरने लगे। गोह नाराज़ भी हो रहा था और प्रसन्न भी। स्नान करके बाहर निकला, वस्त्र बदलकर बालकों के समीप पहुँचा। कुछ रीझ से, कुछ खीज से पूछा, आप लोग किसके बालक हैं? आप लोगों को मालूम नहीं, मैं यहाँ उपहार चक्रवर्ती महाराज कुमारों के लिए लाया था। बालक मधुर मुस्कान पूर्वक बोल पड़े, ओहो, तब तो हमारे लिए ही था। गुह ने कहा, तो क्या महाराज श्री दशरथ जी के राजकुमार आप ही हैं? बालकों के उत्तर देने के पूर्व ही गोह का हृदय बोल पड़ा, गोह, सचमुच महाराज श्री दशरथ राजकुमार ये ही हैं, तुम्हारे परम आराध्य प्रिय सखा ये ही हैं, तुम्हारे जीवन धन प्राण सर्वस्व यही हैं। गोह के हृदय के कथन का ही समर्थन बालकों ने भी किया। वे बोले, सखा, महाराज कुमार हम ही हैं। गोह की आँखें सजल होगी, हाथ जुट गए, शीश झुक गया। चरणों पर गिरने के पूर्व ही राजकुमारों ने हाथों से थाम लिया। श्री राम लक्ष्मण ने दाहिना हाथ पकड़ लिया, श्री भरत शत्रुघ्न ने बायां हाथ पकड़ा और लिवा ले चले अपने मित्र को महल की ओर। गोह गदगद है।
कृपा को विचार कर श्री चक्रवर्ती जी चकित हैं। सख्य प्रेम को देख करके राजकुमारों ने पिताजी को प्रणाम किया। गुह ने भी स अश्रुनयन पुल की तन विहल वाणी से हाथ जोड़ करके अभिवादन किया। श्री राम लला ने अपने नए सखा का परिचय दिया। श्री दशरथ जी ने जैसे अपने पुत्रों को हृदय से लगाया, वैसे ही गुह को भी हृदय से लगा लिया। श्री दशरथ जी ने देखा राम बड़े प्रसन्न हैं। अपने इस सखा से और सखा ने भी तन मन प्राण ने छावर कर दिया है उस उनके ऊपर। महाराज ने रोक लिया। गुह को श्री अयोध्या में बहाना ये बनाया कि तुम यहाँ रहकर मेरे पुत्रों को धनुर्विद्या का अभ्यास कराते रहो, वन में शिकार खेलना सिखाया करो। गुह के लिए तो मानो जन्म रंक जनु पारस पावा। सत्योपाख्यान ग्रंथ में विस्तार से राजकुमारों का गोह के साथ वन क्रीड़ा का प्रसंग वर्णन किया गया है। यथा एक बार श्री राम जी ने अनुज और सखाओं से कहा कि आज वन में जो प्रथम शिकार सामने आएगा, उस पर शर संधान मैं करूँगा। यदि दूसरा कोई वार करेगा तो मैं उसे पिताजी से कहकर दंड दिलवाऊँगा। सब लोग सजग हो गए। संयोग की बात, वन में पहुँचते ही एक सिंह सामने आ डटा। लोग जहाँ के तहां खड़े हो गए। श्री राम शर संधान में विलंब कर रहे थे। सिंह ऊपर टूटने ही वाला था। अनुज एवं अन्य सखा श्री राम आज्ञा का पालन करते हुए अपने स्थान पर थे। गुह ने अपना कर्तव्य निश्चित कर लिया। जो भी दंड मिले मैं सह लूँगा, परंतु मेरी आँखों के सामने सिंह के द्वारा कोई अनिष्ट मुझे सह नहीं है। इन्होंने तत्काल एक सांग चलाई। निशाना सही बैठा सिंह मारा गया। श्री राम के हृदय में भक्त वत्सलता उमड़ रही थी। अन्य शशंक हो रहे थे कि इन्होंने श्री राम की आज्ञा का उल्लंघन किया। पता नहीं कौन सा दंड मिलेगा। निषाद गुह परम प्रसन्न हो रहा था। अपने मित्र को सकुशल दे करके लोग वन विहार करके घर लौट आए। सबने देखा श्री राम के श्री मुख से गुह का गुणगान चल रहा है। श्री चक्रवर्ती महाराज अधिराज श्री दशरथ जी अपने हाथ का आभूषण गुह के हाथ में पहना रहे हैं, हृदय से लगा रहे हैं तथा तुरंत ही श्रृंगवेरपुर के राजा होने की घोषणा कर देते हैं। एक बार शिकार को राम गए वन में, तब आए के सिंह अड़ा।
भरत आदि संग सखा सकुचे सुनि के रघुनाथ के सो बड़ा। सम्या पर सेवक डीठ न जानी, निषाद झपट के संग जड़ा। श्रृंगवेर को राज बकस दिए परी राय दियो निज हाथ कड़ा। भगवान श्री राम जब वन जाते समय श्रृंगवेरपुर आए तो उस समय निषाद राज गो की गो ही वहाँ का राजा था। अपने मित्र को वनवासी के रूप में देख करके उसे बड़ा बहुत कष्ट हुआ और उसने हाथ जोड़ करके विनय की, आप इस श्रृंगवेरपुर का राज्य करें और यही रहें। परंतु श्री राम ने उसे माता पिता की आज्ञा बता करके अपने वनवास का निश्चय बताया। इस प्रकार निषाद राज गोह भगवान श्री राम का सच्चा मित्र और भक्त था। श्री राम के प्रति उसकी इतनी निष्ठा थी कि भरत को सेना सहित आते देखकर वह उनसे युद्ध के लिए तैयार हो गया। पर जब उसे भरत जी के आंतरिक भाव का पता चला तो उनका श्री राम जैसा ही स्वागत किया। धन्य है निषाद राज गोह और धन्य है उनकी सख्य भक्ति। श्री प्रियादास जी ने निषाद राज गोह की उपयुक्त प्रेम में भक्ति का इस प्रकार से वर्णन किया है। भीलन को राजा गोह राम अभिराम प्रीति, भयो बनवास मिल्यो मार्ग में आई के। करो ये राज जो बिराजी सुख दीजे, मोको बोले चैन साज तजियो आज्ञा पितु पाई के। दारुण वियोग अकुलात दृग अश्रुपात पीछे, लोहु जात वह सके कौन गाई के। रहे नैन मुंदी रघुनाथ बिन देखो कहाँ, आहा प्रेम रीति मेरे हिये रही छाई के। वनवास की लीला समाप्त करके चौदह वर्षों के बाद पुष्पक विमान पर बैठ करके जब श्री रघुनाथ जी आए, तब आपके साथी भीलों ने कहा कि प्रभु पधारे हैं, उनका दर्शन कीजिए। पर निषाद राज को विश्वास नहीं हो रहा था। वे वियोग से व्याकुल होते हुए बोले, मैं फिर से श्री राम को पाऊँ, ऐसा मेरा भाग्य कहाँ। इतने में श्री रामचंद्र जी आगे और प्रेम से मिलकर के बोले, मैं आ गया, मुझे देखिए। निषाद राज ने भगवान जी के श्री अंग को स्पर्श करके पहचाना और प्रभु से लिपट गए। स्पर्श प्राप्त करके दिव्य सुख सागर में डूब गए। उनके गए प्राण मानो पुनः आगे। निषाद राज ने अपने को परम सौभाग्यशाली माना। श्री प्रियादास जी इस घटना का अपने एक कविता में इस प्रकार वर्णन करते हैं। चौदह बरस पीछे आए रघुनाथ नाथ साथ के, जे भील कहे आए प्रभु देखिए।
बोलियो अब पाऊँ कहाँ, हे होती ना प्रतीति क्यों हूँ प्रीति। करी मिले राम कहीं मोको पेखिए। परसी बिछाने लपटाने, सुख सागर सामने प्राण पाए, मानो भाग भाल लेखिए। प्रेम की जो बात क्यों है, बानी में समात नाही, अति अकुलात कहो कैसे के विषेखिए।